Hello, welcome to JSSC education. इस वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे दामोदर घाटी परियोजना, जिसे डीवीसी भी कहते हैं। ये झारखंड का भूगोल का फोर्टीन लेक्चर है। इससे पहले तेरह वीडियो अपलोड हो चुके हैं। अगर आप उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उन वीडियो को देखें तभी इस वीडियो को देखें, और एटलीस्ट झारखंड की नदियों का वीडियो देखें तभी डैम का वीडियो देखें, क्योंकि जितने सारे जलप्रपात या डैम बने होते हैं सारे नदियों पे डिपेंडेंट होते हैं। अगर आपको नदियाँ पता नहीं होगा तो ये पढ़ने में परेशानी होगी, आपको चीज़ों को रटना पड़ेगा। आज हम लोग कवर करने वाले हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, भारत में नदी घाटी परियोजना का आरंभ कैसे हुआ, झारखंड में कितनी सारी नदी घाटी परियोजनाएं चल रही हैं, और फिर हम लोग कवर करेंगे आज दामोदर घाटी परियोजना। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। आप झारखंड का कोई भी एग्जाम ले लो, उसमें दो क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से कंफर्म है। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखो, आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। नदियों पे बड़े बड़े बांध बनाकर विद्युत उत्पादन किया जाता है, सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराया जाता है, मछली पालन किया जाता है। इसे नदी घाटी परियोजना कहते हैं। एक से अधिक उद्देश्य हो जाने के कारण इसे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भी कहा जाता है। जैसे ये एक नदी है जो पहाड़ पर्वत को काटती हुई आ रही है और ये इस पर एक डैम बना हुआ है। तो डैम यहाँ पे क्यों बना हुआ है, आप खुद सोचिए। कुछ दूर जाने के बाद मान लीजिए यहाँ पे किसी का घर होगा, यहाँ पे किसी के घर यहाँ, किसी के घर यहाँ, किसी के घर यहाँ। अगर बरसात के दिन में पानी बढ़ जाएगा तो ये बाढ़ की चपेट में आ सकते हैं, ये भी बाढ़ के चपेट में आ सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे हम बांध बना दिया जाएगा तो एक निश्चित रूप से हम पानी को कंट्रोल करके भेज सकते हैं, ताकि ये पानी बीच से ही निकल जाए, ये घरों को इफेक्ट ना पड़े, ताकि इससे बाढ़ से बचने में सुविधा मिले, विद्युत उत्पादन कर सके। हम जिस नहर में चाहे उस नहर में जाके पानी छोड़ सकते, ताकि नहर से होते हुए खेतों में पानी चला जाए और सिंचाई अच्छी हो। मछली पालन भी कर सकते हैं हम लोग। तो इसकी जरूरत क्यों पड़ी? ताकि बाढ़ में नियंत्रण हो सके, सिंचाई में सुविधा हो सके, विद्युत उत्पादन कर सके हम लोग, मछली पालन और नौका परिवहन। अगर यहाँ पे डैम बना दिया जाए तो पानी यहाँ पे स्थिर हो गया ऑलमोस्ट, तो यहाँ पे नौका परिवहन भी किया जा सकता है। पंडित नेहरू ने नदी घाटी परियोजना को आधुनिक भारत का मंदिर या तीर्थ स्थल भी कहा है। भारत में नदी घाटी परियोजना का आरंभ कैसे हुआ? यहाँ के लोगों ने सोचा कैसे कि भारत नदी घाटी परियोजना बनाना चाहिए? तो इसका हम लोग स्टार्टिंग देखते हैं कहाँ से स्टार्ट हुआ था। तो जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हुआ था तो उसके बाद सभी देशों में मंदी पड़ गई थी, तो अमेरिका में भी महामंदी फैल गई। जब अमेरिका में महामंदी फैल गई तो अमेरिकी सरकार ने बिजली उत्पादन और वितरण के लिए प्राइवेट कंपनियों को सौंप दिया कि लो तुम, हम तुमको टेंडर दे देते हैं, लो तुम बिजली उत्पादन करो और सबको सप्लाई करो यहाँ पे। बाद में क्या हुआ कि जब प्राइवेट कंपनियां कुछ दिनों बाद बहुत ज़्यादा पैसा वसूलने लगी। उसके बाद अमेरिकी सरकार ने यह देखते हुए सारी कंपनियों को बंद करा दिया और एक गवर्नमेंट अथॉरिटी की स्थापना की, जिसे टेनेसी वैली अथॉरिटी भी कहा जाता है, जिसको शॉर्ट में टीवीए कहा जाता है। इस टेनेसी घाटी परियोजना के अंतर्गत बहुत सारे बांध बनाए गए, जिससे सिंचाई, बिजली उत्पादन, मछली उत्पादन मदद मिली और ये योजना काफ़ी सफल साबित हुई। इसी योजना को देखते हुए जब भारत ने देखा कि ये योजना बहुत सफल हो गई है, तो इसी योजना को देखते हुए भारत ने सबसे पहले बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की स्थापना की, जिसका नाम था दामोदर घाटी परियोजना। तो भारत में सबसे पहले नदी घाटी परियोजना कौन सी स्थापना की गई? वो थी दामोदर घाटी परियोजना। अब झारखंड में कितनी सारी नदी घाटी परियोजनाएं चल रही है? भारत में तो बहुत सारी चल रही है, जैसे भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट का आप नाम सुने होंगे वगैरह वगैरह, पूरा भारत में चल रहा है। लेकिन हम लोग झारखंड का ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं तो झारखंड की नदी घाटी परियोजना में हम लोग स्टिक होंगे। तो जैसे दामोदर घाटी परियोजना जो कि भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना थी, उसके बाद स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजना चलाई जा रही है, फिर मयूराक्षी परियोजना, कोयल कारो परियोजना और उत्तरी कोयल परियोजना, इतनी सारी परियोजना झारखंड में चलाई जा रही है। तो हम लोग एक एक करके सारी परियोजनाओं के बारे में देखेंगे, इसके अंदर कितने सारे डैम बनाए गए, कितने सारे बैरेज बनाए गए, कितने सारे विद्युत उत्पादन के लिए केंद्र बनाए गए, हम लोग इसमें सारे कुछ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं damodar valley corporation से। जैसा कि नाम है दामोदर घाटी परियोजना, तो इसका मतलब है कि जितने सारे बांध वगैरह बनाए जाएंगे, या तो वो दामोदर नदी पे बनेंगे या तो दामोदर नदी की सहायक नदी पे बनेंगे। तो जब मैं नदी पढ़ा रहा था उसमें बताया था कि दामोदर नदी लातेहार के टोरी क्षेत्र से निकलते हुए ये वेस्ट बंगाल में प्रवेश कर जाते हैं। चूंकि दामोदर घाटी परियोजना केंद्र सरकार के द्वारा चलाया जा रहा था और ये नदी झारखंड और पश्चिम बंगाल दोनों में बहती है, इसलिए ये झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। इसमें कोई, इसमें किसी एक का परियोजना नहीं, ये दोनों राज्य की संयुक्त परियोजना है। तो ये भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना है जो टेनेसी बहुत बहुउद्देशीय परियोजना से प्रेरित होकर बनाई गई है। अब इस परियोजना को चलाने के लिए कोई अथॉरिटी चाहिए थी, तो अथॉरिटी की स्थापना 7 जुलाई 1948 में किया गया और उस अथॉरिटी का नाम रखा गया damodar valley corporation, जिसको शॉर्ट में डीवीसी कहा जाता है। तो ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। अब बात आया कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ रखा जाए। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि जब तक डीवीसी का निर्माण नहीं हुआ था इसका और इसके अंतर्गत बांध का निर्माण नहीं हुआ था, तो ये वेस्ट बंगाल में बहुत तबाही मचाती थी, पूरा बाढ़ ले आती थी। इसके कारण इसे बंगाल का शोक भी कहा जाता था। इस कारण से इसका जो हेडक्वार्टर है कलकत्ता में बनाया गया। इसका भी एक अलग स्टोरी है कि कलकत्ता में स्थापना का अलग स्टोरी, उतना हम लोग जानने की जरूरत नहीं है, बस ये जानने का जरूरत है। ये झारखंड और पश्चिम बंगाल संयुक्त परियोजना है, बता दिए। अब देखिए जब ये परियोजना स्टार्ट हुआ तो इसके अंदर क्या-क्या करना पड़ेगा, हमको बाढ़ का नियंत्रण करना पड़ेगा, विद्युत उत्पादन करना पड़ेगा, सिंचाई सुविधा करना पड़ेगा, तो उसके लिए बांध चाहिए हमें। तो जब मैं दामोदर नदी पढ़ा रहा था तो मैं बताया था कि दामोदर नदी पे एक तेनुघाट डैम यहाँ पे है और यहाँ पे पंचेत डैम है। और इसकी जो सबसे बड़ी सहायक नदी है बराकर नदी, उस पे तिलैया डैम है और यहाँ पे मैथन डैम है। तो ये चारों बहुत बड़े बड़े डैम है और ये ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम बात करेंगे तेनुघाट डीवीसी के अंदर नहीं आता है, वो हम लोग आगे देखेंगे। तो दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत आठ बांध बनाया गया, एक अवरोधक बांध जिसे बैरेज कहा जाता है, और नौ विद्युत स्टेशन जिसे पावर स्टेशन कहते हैं, जहां से बिजली का निर्माण होता है, जहां बिजली पैदा होती है, जिससे पूरे झारखंड में बिजली हम लोग पाते हैं। तो आठ बांध बनाया गया, वो कौन-कौन से बांध थे? तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी, पंचेत, अय्यर, बेरमो, को बोकारो और कोनार। टोटल आठ बांध डीवीसी के अंतर्गत बनाए गए। एक अवरोधक बांध बनाया गया जो दुर्गापुर में स्थित है और नौ विद्युत गृह बनाया गया। तो विद्युत गृह को दो भागों में हम लोग बांटते हैं। छह बनाया गया जल विद्युत गृह जिसे हाइडल पावर स्टेशन कहते हैं, जो पानी से चलता है, और तीन बनाया गया थर्मल पावर स्टेशन जिसे तापीय विद्युत गृह कहते हैं। अगर छह विद्युत गृह के हम लोग देखें कौन कौन है, तो तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी, पंचेत, बेरमो, कोनार, ये सब हाइडल पावर स्टेशन है। और तीन थर्मल पावर स्टेशन बनाया गया जो बोकारो, चंद्रपुरा और दुर्गापुर में है। अब एक चीज देख लेते हैं कि ये तिलैया, मैथन और बाल पहाड़ी, ये तीनों का तीनों डैम बराकर नदी पर है, जो दामोदर नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। पंचेत, अय्यर और बेरमो ये तीनों दामोदर नदी पर है और बोकारो और कोनार बोकारो नदी पे है। तो अब बांध तो हम लोग बना लिए। बांध बनाने के बाद हमसे उसे बिजली बिजली उत्पादन करना है। तो बिजली उत्पादन के लिए हमें हाइडल पावर स्टेशन चाहिए। तो जितने सारे आठ बांध हैं उसमें से सिर्फ दो बांध पे, दो डैम पे हाइडल पावर स्टेशन नहीं है, जो कि अय्यर और बोकारो, ये दोनों को छोड़ के बाकी सारे पे हाइडल पावर स्टेशन है। तिलैया है, मैथन है, बाल पहाड़ी, पंचेत, बेरमो और कोनार, ये छः का छः हाइडल पावर स्टेशन है जहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा से हमें बिजली उत्पादन किया जाता है। और थर्मल पावर स्टेशन तीन बनाया गया, जिसमें थर्मल पावर स्टेशन मतलब क्या हुआ, हाइडल मतलब इसको हाइड्रो बोल सकते हैं, हाइड्रो से आप वाटर याद कर सकते हैं। और थर्मल पावर स्टेशन मतलब यहाँ पे हीट से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन किया जाएगा। तो झारखंड में हीट का सबसे बड़ा सोर्स क्या है? कोयला। तो बोकारो, चंद्रपुरा और दुर्गापुर, ये तीन थर्मल पावर स्टेशन डीवीसी के अंतर्गत बनाया गया। जैसे बोकारो थर्मल स्टेशन आप नाम सुने होंगे, चंद्रपुरा थर्मल स्टेशन आप नाम सुने होंगे। I hope ये आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। अगर आपको ये क्लियर नहीं है तो आप वीडियो को फिर से देखें। जैसे अगर आप मैप में देखें तो ये दामोदर घाटी परियोजना थी, तो आप एक क्वेश्चन कर सकते हैं कि दामोदर घाटी परियोजना में तेनुघाट भी डैम आता है, लेकिन यहाँ पे मैंने तेनुघाट डैम का नाम नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि जो तेनुघाट डैम है वो झारखंड सरकार के अंतर्गत आती है, ये डीवीसी के अंदर अंतर्गत नहीं आती है। तो तेनुघाट डैम का देख रेख राज्य सरकार द्वारा चलती है, जबकि दामोदर घाटी परियोजना केंद्र सरकार द्वारा चलता है। इसलिए तेनुघाट डैम दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत नहीं आता है, इसलिए मैंने तेनुघाट डैम को लिस्ट में ऐड नहीं किया था। डीवीसी के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण डैम है Tilaiya dam, Maithon dam, Panchet dam और कोनार डैम। ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें याद कर लें बहुत अच्छी तरीके से किस नदी पे स्थित है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बराकर नदी पे बाल पहाड़ी डैम बनाने का प्रपोज डाला गया है, लेकिन ये अभी तक बन नहीं पाया है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, DVC is working on the proposal of third dam, ये काम किया जा रहा है इसमें, ये भी बना नहीं है, ये गिरिडीह जिले में बनना है। तो आप सब कुछ मैप से याद करें, आपको बहुत अच्छे सब कुछ क्लियर होगा और आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा। तो झारखंड नदी घाटी परियोजना में आज हमने कंप्लीट किया दामोदर घाटी परियोजना। नेक्स्ट वीडियो हम लोग पढ़ेंगे स्वर्णरेखा, मयूराक्षी, कोयल और उत्तरी कोयल परियोजना। ये चारों एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। नोट्स डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और झारखंड का सारे लेक्चर देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके एक एक करके लेक्चर को स्टार्ट करें। मैं रिकमेंड करूँगा कि जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैप्टर वन से स्टार्ट करें और चैप्टर वाइज चैप्टर चलते जाएं। आपको इतने अच्छे से क्लियर होगा चीज़ें। आपको अगर ज्योग्राफी के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा, अगर आपको कुछ भी इंटरेस्ट भी नहीं होगा तो आपको इंटरेस्ट आने लगेगा और आप ज्योग्राफी बहुत अच्छे से पढ़ोगे। अगर आपका कोई डाउट है या फिर कोई क्वेरी है तो आप हमें मेल कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं और हमसे कोई भी सवाल कर सकते हैं। Thank you, all the best.